कैलिफोर्निय राज्य की स्टैंटफर्ड उनिवसिटी के अवशदी विबाग के खोच के अनुसार दोडने का व्यायाम जादा आयू वाले लोगों के लिए फाइदे मन्द साबित हो सकता है इस अभ्यास में पाया गया कि व्यायाम करने वाले लोगों से लंबे समय तक जीवित रह सकते हैं और उनमें स्वास्त से जुड़ी समस्याएं भी कम होती है स्टैंटफर्ड उनिवसिटी के शोतकरताओं ने 1984 से 300 ऐसे लोगों का अध्यन किया जिनकी आयू 50 वर्ष से ज्यादा थी इन लोगों की उम्र का असत था 58 वर्ष इन में से कई लोग 10 सालों से दोडने का व्यायम कर रहे थे अब उनकी उम्र है 70 से 80 के बीच इनकी तुलना ऐसे लोगों से की गई जो दोडने का व्यायम नहीं करते थे डॉक्टर एलीजा चक्रवर्ती कहती है के दोडने का व्यायम करने वाले ज्यादा उम्र के लोगों को कैंसर जैसी बीमारी से लड़ना ज्यादा आसान होता है दिरगाई उशे के विशेशग्य डॉक्टर वाल्टर बोट्स का कहना है कि नियमित वयायम से बुढ़ापे में बिमारियों से लड़ने में आसानी होती है स्टैंटफर्ड उनिवसिटी के रणिंग ट्रैक पर दोडने वाले लोगों का दल हफते में एक बार नियमित रूप से मिलता है इनमें से कई लोगों की उम्र 80 साल से ज्यादा है इनमें मार्क रिकॉर्ड भी शामिल थे जो 80 वर्ष के है और पिछले 35 सालों से दोड़ते आये हैं जो एस हैना स्टैंटफर्ड उनिवसिटी में स्वास्त सुधार की जानकार हैं लेकिन डॉक्टर्स शेतावनी देते हैं कि ज्यादा उम्र के लोगों को व्यायम की शुरुआत करते समय सावधानी बरतनी चाहिए और व्यायम की शुरुआत धीरे धीरे करनी चाहिए झाल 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 झाल